हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू गेट सरकल दोस्तों आज के इस वीडियो में हम टैनिस टूर्णामेंट के 2019 के जितने भी क्वेश्चन से उनके बारे में डिसकस करेंगे दोस्तों यह सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए इस वीडियो को अंतर तक जरूर दूसरा है फ्रेंच ओपन तीसरा है विंबल्डन ओपन और फॉर्थ वन इस यूस ओपन दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ओपन की शुरुवार 1905 में हुई थी फ्रेंच ओपन की शुरुवात 1891 में हुई थी इसी तरह विंबल्डन ओपन की शुरुवात 1877 में हुई थी और US ओपन की शुरुवात 1881 में हुई थी तो दोस्तों हमारी ये चार ग्रैंड स्लैम्स होते हैं Australia Open, फ्रेंच ओपन, विंबल्डन ओपन एट US Open और ये चारो ग्रैंड स्लैम्स पाच फॉर्मेट्स में खेले जाते हैं Men's Singles, Women's Singles, Men's Doubles, Women's Doubles and Mixed Doubles ठीके दोस्तों उसको आप याद रखिएगा अब हम नेक्स्ट में आते हैं Question No.1 ये चारो टूर्णामेंट का आयोजन कहां होता है? ये बहुत ही important question है दोस्तों Australia Open Tournament का आयोजन Melbourne में होता है और ये टूर्णामेंट January में होता है ठीके? Australia Open Tournament का आयोजन Melbourne में होता है और इसका आयोजन January में होता है ठीके? नेक्स्ट है हमारा French Open French Open Tournament टूर्णामेंट पैरिस में होता है और इसका आयोजन May में और जून में होता है नेक्स्ट वन इस Wimbledon Open Wimbledon Open लंडन में होता है और इसका आयोजन जून और जुलाई में होता है ओके? अन दे लास्ट वन US Open US Open न्यूयोक में होता है न्यूयोक में इसका आयोजन होता है और ये अगस्ट और सेप्टेंबर में आयोजित किया जाता है चीके? अब हमारे नेक्स्ट क्वेशन की तरफ आते हैं दोस्तों क्वेशन नमर्ट टू ये चारो ग्रेंट स्लैंड किस तरह के मैदान में खेले जाते हैं? तो दोस्तों जो हमारा टैनिस टूनामेंट है जिसमें ऑस्ट्रेलियन ओपन है ये आपका हार्ट कोर्ट में खेला जाता है फ्रेंच ओपन क्ले कोर्ट में यानि कि मिट्टी के मैदान में खेला जाता है विम्बिल्डन ओपन ग्रास कोर्ट एंड यूएस ओपन हार्ट कोर्ट में खेला जाता है ठीक है तो आपका फॉर्स्ट ए लास्ट वन ये आपके हार्ट कोर्ट में खेले जाते हैं और 2nd French Open and Wimbledon Open, French Open आपका Clay Coat and Wimbledon Open आपका Grass Coat में खेला जबता है टीक है, next question की तरफ आते हैं, question number 3, दोस्तों इसमें पूछा जाता है कि इन 4 Grand Slam में इनका क्या edition था तो दोस्तों, Australia Open आपका 107 इडिशन थी, French Open की 123 इडिशन, Wimbledon Open 133 इडिशन and US Open 139 इडिशन थी, ठीक है नो कम तो दी नेक्स क्वेशन, question number 4, Men's Singles 2019 के विनर जो चारो टूर्नारमेंट पे रहे उनके नाम क्या है तो दोस्तों, Australia Open 2019 and Wimbledon Open 2019 के जो विनर Men's Singles में रहे हैं, उनका नाम है नोवाग जोकोविक, ठीक है, नोवाग जोकोविक दोनों ही टूर्नारमेंट के विनर रहे हैं दोस्तों, मैं आपको बता दूँ, नोवाग जोकोविक है, ये सर्बिया के रहने वाले हैं, कहां के रहने वाले हैं, सर्बिया के, सर्बिया की capital जो है, वो है, बेलगरेट और सर्बिया की करंसी जो है, वो है, सर्बियान दिनार तो दोस्तों, याद रिखिएगा, मैंने आपको इस एक question, जिसमें इसका answer है, उससे दो चीजों को connect कर दिया है, नोवाग जोकोविक, नोवाग जोकोविक कहां के रहने वाले हैं, सर्बिया के, सर्बिया की capital क्या है, बेलगरेट, और इसकी करंसी है, सर्बियन दिनार, ठी और इन्होंने दो टूनामेंट में विनर रहे हैं, और उस्ट्रेलियन उपेन में और विमल्डन उपेन में, अब नेक्स्ट आपते हैं, राफिल नडाल, जो राफिल नडाल है, इन्होंने दो टूनामेंट जीते हैं, यूएस उपेन और फ्रेंच उपेन, राफिल नडाल इस्पेन के रहने वाले हैं राफेल नडाल इस्पेन से बिलॉंग करते हैं वहां की कैपिटल है मैडरीट चलि नेक्स कोईशन की तरफ आते हैं वोमेंस सिंगल 2019 के विनर जो चारो टूनामेंट पर हैं उनके नाम क्या है अब हम वुमेंस सिंगल्स की बात कर रहे हैं तो इसमें ऑस्ट्रेलियन ओपन 2019 की जो विनर है वो है नाओमी ओसाका नाओमी ओसाका से रिलेटेट मैं आपको बताना चाहूंगी और ये जापान की रहने वाली है और जापान की कैपिटल क्या है टोकियो और वहां की करंसी है येन ठीके दोस्तों नेक्स्ट फ्रेंच ओपन 2019 का खिताब एश्ले बार्टी ने जीता है एश्ले बार्टी ऑस्ट्रेलिया से बिलॉंग करती है ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है कैनबरा और वहां की करंसी है डॉलर ओके ये सारे ही क्वेश्टेंस के आंसर एक दूसरे से कोरिलेट है तो ये बात करना नेक्स्ट हम आते हैं विंबल्डन ओपन 2019 का किताब सिमोना हालिप ने जीता है और सिमोना हालिप रोमानिया से बिलॉंग करती है रोमानिया की कैपिटल है उचारेस्ट और महां की करनसी है रोमानिया लिव ओके नेक्स्ट वन यूएस ओपन यूएस ओपन 2019 का किताब बियांका एंडरिस्क्यू नी जीता है बियांका एंडरिस्क्यू कनाडा से बिलॉंग करती है और दोस्तों बियांका से रिलिटेट एक बहुत इंपोर्टेंट है जो मैं गेकशन खिताब जीतने वाली कनाडा की पहली कनाडियन खिलाडियें और साथी साथ इनोंने जिस टैनिस स्टार को हराया है उनका नाम है सेरिना विलियंस सेरन्या विलियमस को इन्हों ने हरा के ये किताब अपने नाम किया है सेरन्या विलियमस अमेरिका से है अब हम एक्सक्वेशन में आते है direction no.6 सबसे अधिक Men's Singles Grand Slam का किताब किस के नाम है तो दोस्तों सबसे अधिक Men's Singles Grand Slam का किताब रोजर फ्रेडर के नाम है इन्होंने 24 बार ये खिताब जीता है इसके बाद रॉफिल नडाल इन्होंने 19 बार यानि कि रोजर फ्रेडर के बार 19 बार मैं सिंगल्स ग्रैंड स्लैम का खिताब अपने नाम किया है और थर्ड में आते हैं नौवाप जोकोविक इन्होंने 16 बार ये खिताब अपने नाम किया है सबसे अधिक वुमेंज सिंगल्स ग्रैंड स्लैम का खिताब किस के नाम है तो दोस्तों सबसे अधिक वुमेंज सिंगल्स का खिताब मार्गरेट कोट के नाम है अगर मार्गरेट कोट के बात की जाए तो इनके नाम कुल 24 Grand Slams के खिताब है और यह Australia से बिलॉंग करती है ओके नौ दी नेक्स क्वेशन क्वेशन नमर एट हाल ही में जारी ATP Association of Tennis Profession रैंकिंग में कौन शीश पर है तो इसमें नोवाग जोकोविक शीश स्थान पर है और दोस्तों मैं बताना चाहूंगी ATP की स्थापना 1972 में हुई ठीक है नौ दी नेक्स क्वेशन क्वेशन नमर नाई French Open को एक और नाम से जाना जाता है वो क्या है तो दोस्तों French Open टूनमेंट को Roland Garros टूनमेंट के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि Roland Garros नाम का एक स्टेडियम है और यह stadium फ्रांस में है जहां पर यह tournament खेला जाता है इसलिए French Open को Roland Garros tournament के नाम से भी जाना जाता है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने tennis tournament 2019 से related सभी questions को cover किया है अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसको like करिए और comment section पे अपनी view ज़रूर दीजे और हमारी channel gate circle को subscribe कीजे और आप हमारी website पे भी visit कर सकते है gatecircle.in Thank you